आंचल तेरा रहे माँ।
तो आपको भी कुछ इसी तरह AI photo video editing करनी है तो बने रहिए हमारी वीडियो के एंड तक। तो दोस्तों आपको यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है और आपको यहाँ पर टाइप करना है V I N G Bing I M A G E image creator. आपको ये सर्च करने के बाद आपको यहाँ पर पहली वाली वेबसाइट ओपन कर लेनी है। तो गाइस आपको यहाँ पर एक प्रॉम्प्ट की ज़रूरत पड़ेगी जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। आप वहाँ से स्क्रीनशॉट लेकर उसको कहीं से भी कॉपी कर सकते हैं। जो मैंने पहले से ही कॉपी कर रखा है, यहाँ पर उसको सिंपली पेस्ट कर देना है। और भाइयों आपको यहाँ पर ये RAHUL काटकर जिस भी नाम की वीडियो बनानी हो यहाँ पर टाइप कर देना है। जैसे मैं करता हूँ यहाँ पर T U S H A R Tushar, आपको यहाँ पर क्रिएट कर देना है। यहाँ पर थोड़ा वेट करना पड़ेगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ये तीन से चार फ़ोटो बना करके दे देगा। आपको जो भी सही लगे यहाँ से उस पर टैप करना है और यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है और यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पर फ़ोन स्क्रीन पर आना है और आपको यहाँ पर ओपन कर लेनी है V N application. V N application open करने के बाद यहाँ पर प्लस पर क्लिक करना है, कैच इन वा-, कैची वाले आइकन पर क्लिक करना है, यहाँ से फ़ोटो सिलेक्ट कर लेना है एंड नेक्स्ट कर देना है। और दोस्तों आपको यहाँ पर ओरिजिनल पर क्लिक करना है, यहाँ पे नाइन पॉइंट सिक्सटीन पर करना है और यहाँ पर इमेज पर क्लिक करना है और यहाँ से इसको छोटा कर देना है। और आपको यहाँ नीचे साइड में स्क्रॉल करना है और आपको यहाँ पर बीजी पर क्लिक कर देना है और यहाँ से इमेज पर कर देना है। एंड आपको यहाँ पर ये, ये रख लेना है, आपको एटीन रख लेना है और यहाँ से डन कर देना है। और दोस्तों आपको यहाँ पर फिर बॉर्डर पर क्लिक करना है, ब्लैक पर क्लिक करना है। आपको यहाँ पर ये एट रख लेना है और डन कर देना है। साइड की ओर स्क्रॉल करना है, आपको यहाँ से ये वाटर मार्क डिलीट कर देना है एंड आपको ये बारह से तेरह सेकंड का कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर करता हूँ, तेरह सेकंड का कर लेना है और यहाँ से आपको डाउनलोड पर करना है और यहाँ से एक्सपोर्ट कर लेना है। तो यहाँ पर एक्सपोर्ट हो रहा है, आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। है यहाँ पर आपको एक वीपीएन एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जो आप प्ले स्टोर से भी जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको वीपीएन कनेक्ट कर लेना है। वीपीएन कनेक्ट करने के बाद आपको फिर से क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है और आपको यहाँ पर सर्च करना है I C A L C A P C U T CapCut template. तो यहाँ पर आपको फर्स्ट वाली वेबसाइट ओपन कर लेनी है और यहाँ पर ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। आपको यहाँ पर दिखेगा यूज़ टेम्पलेट इन कैपकट, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। आपके फ़ोन में कैपकट एप्लीकेशन पहले से ही डाउनलोड होनी चाहिए। तो सिंपली आपको यहाँ पर यूज़ टेम्पलेट इन कैपकट पर क्लिक करना है। आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। आपको यहाँ पर यूज़ टेम्पलेट पर क्लिक करना है एंड यहाँ से अपनी वीडियो सिलेक्ट कर लेनी है और नेक्स्ट कर देना है। तो दोस्तों आपकी वीडियो बनकर तैयार है, यहाँ से एक्सपोर्ट कर लेनी है। यहाँ पर थोड़ा वेट करना पड़ेगा, वीडियो एक्सपोर्टिंग हो रही है।